चैप्टर नंबर टू का जो एग्जाम्पल नंबर एट है, देखते हैं उसको क्या है। Find the remainder obtain on dividing P x is equal to x to the power three plus one by x plus one. तो क्वेश्चन के अंदर हमसे बोला जा रहा है कि अगर हम इससे, इस Polynomial से इस Polynomial को डिवाइड करते हैं तो तब रिमाइंडर क्या होगा उसको हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहला काम आपको पता है, जब डिवाइड करते हैं आप तो क्या करते हैं, जिसको डिवाइड करना होता है, पी एक्स कितना है, x to the power three plus one, तो हमें x to the power three plus one को डिवाइड करना है, तो जिसको डिवाइड करना है उसको अंदर लिख लेते हैं और जिससे डिवाइड करना है उसको बाहर लिख लेते हैं, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, जिसको डिवाइड करना है उसकी फर्स्ट हम देखते हैं और जिससे डिवाइड करना है उसकी फर्स्ट टर्म। तो ये प्लस की है और ये भी प्लस की, दोनों के दोनों प्लस प्लस के हैं तो प्लस में ही आएगी डिवाइड। अब आप क्या देखेंगे, अब आप ये देखेंगे ये इससे कितनी एक्स्ट्रा है, यहाँ पर x to the power three है, यहाँ पर x to the power one है, ठीक है। तो कितना एक्स्ट्रा है, x to the power two. अब जितना एक्स्ट्रा है वो यहाँ पर लिखने के बाद उससे इन दोनों की multiply, x to the power two से जब एक्स की मल्टीप्लाई करेंगे तो x to the power three आ जाएगा। अब x to the power two से वन की मल्टीप्लाई, तो ये प्लस है और ये प्लस है, जब प्लस प्लस के होते हैं तो प्लस में ही मल्टीप्लाई आती है। एक्स स्क्वायर से जब वन की करेंगे तो प्लस के एक्स स्क्वायर आ जाएंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर वाला कहीं है ही नहीं, तो अगर ना हो कोई ऐसा जो मल्टीप्लाई से करके मिल रहा हो तो उसको थोड़ा अलग लिख लिया करते हैं। तो प्लस के एक्स स्क्वायर आए हैं तो उसको अलग लिख लेंगे, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, इसकी इनसे मल्टीप्लाई करने पर जो भी मिला है उन सबके साइन चेंज करेंगे, ठीक है। जो प्लस का उसको माइनस बनाएंगे, जो माइनस का उसको प्लस बनाएंगे। तो अगर हम बात करें ये मिला है और ये मिला है, तो ये भी प्लस का है तो इसको भी माइनस बनाएंगे, ये भी प्लस का है इसको भी माइनस बना देंगे। ये प्लस और माइनस करके कट जाएंगे, ठीक है। और अगर हम बात करें जब नीचे लिखा जाएगा तो वन और एक्स स्क्वायर में प्लस माइनस तो होगा नहीं, तो सबसे पहले जो ज़्यादा पावर वाला होता है उसको लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर ज़्यादा पावर वाला है, वन में एक्स है ही नहीं, तो जब आप यहाँ पे नीचे लिखेंगे तो पहले जो एक्स स्क्वायर उसको पहले लिखेंगे, और एक्स स्क्वायर का साइन अब प्लस नहीं है माइनस है, तो माइनस के साइन के साथ लिखेंगे। अब प्लस वन था तो उसको भी नीचे लिख लेंगे, ठीक है। अब फिर इसका फर्स्ट देखेंगे, फिर इसका फर्स्ट देखेंगे, ठीक है। ये माइनस है और ये प्लस है तो माइनस में आएगी डिवाइड। उसके बाद देखेंगे ये वाली फर्स्ट टर्म इससे कितनी एक्स्ट्रा है, यहाँ पर x to the power two है, यहाँ पर x to the power one है, तो कितनी एक्स्ट्रा है, ओनली एक्स एक्स्ट्रा है। अब जो भी यहाँ पर है उससे इन दोनों की मल्टीप्लाई, पहले इससे इसकी करेंगे तो ये माइनस और ये प्लस, माइनस और प्लस की मल्टीप्लाई किस चीज़ में आती है, माइनस में। एक्स की एक्स से करते हैं तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब माइनस वन माइनस एक्स से प्लस वन की करेंगे तो ये माइनस और ये प्लस, माइनस और प्लस की मल्टीप्लाई किस चीज़ में आएगी, माइनस में, और एक्स से जब वन की करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक्स आ जाएगा, यानी कि माइनस के एक्स आ जाएंगे। अब देखिए माइनस एक्स भी कहीं यहाँ पर ऊपर नहीं है तो इसको भी माइनस एक्स को अलग लिख लें आप, ठीक है। अब जो भी चीज़ इसकी इससे मल्टीप्लाई करने पर मिली उन सबके साइन चेंज, ये माइनस था तो इसको प्लस बनाया, ये माइनस था तो इसको भी प्लस बना लेंगे, ये माइनस एक्स स्क्वायर हो गया, ये प्लस एक्स स्क्वायर हो गया, तो ये तो कट जाएगा।
अब ये एक्स स्क्वायर पहले लिख लें प्लस का और ये प्लस के वन यहाँ पर लास्ट में लिख लें, ठीक है। अब फिर इसका फर्स्ट देखेंगे, इसका फर्स्ट देखेंगे, तो यहाँ पर प्लस है, यहाँ पर प्लस है, दोनों जगह प्लस है तो प्लस में आएगी डिवाइड इनकी। अब यहाँ पर, यहाँ पर एक्स है, यहाँ पर एक्स है, दोनों के दोनों बिल्कुल इक्वल हैं। जब इक्वल हो, एक्स्ट्रा ना हो, तो यहाँ पर वन आ जाता है, ठीक है। अब जो भी यहाँ पर आया उससे इन दोनों की मल्टीप्लाई, तो जो वन है, वन से जब एक्स ही करते हैं तो आपको पता है वन से किसी भी चीज़ की मल्टीप्लाई करें, वन मल्टीप्लाई से हट जाता है, जिससे वन की मल्टीप्लाई होती है वो आ जाता है। तो वन से एक्स की जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक्स आ जाएगा प्लस का, ठीक है। अब प्लस के वन से जब प्लस के वन की करेंगे, प्लस प्लस की मल्टीप्लाई प्लस आएगी, वन से वन की करते हैं तो वन ही आती है, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, इनके साइन चेंज, तो प्लस था तो माइनस, ये प्लस था तो ये माइनस, ये तो कट जाएगा, एक प्लस प्लस वन और माइनस वन, ये भी क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो जब सब कुछ कट गया तो कितना बचा रिमाइंडर, ज़ीरो, ठीक है। तो हमें रिमाइंडर ही फाइंड करना था, तो रिमाइंडर हमारे पास कितना आ चुका है, ज़ीरो, ठीक है। यही इसका आंसर हो जाएगा।